तो मैं ये कह रहा था कि साहब कहते हंस बकु देखा एक रंग चरे हरियरे ताल, हंस छीरते जानिए बकु ही धरेंगे काल। हंस और बगुला संसार में दोनों हैं, और वो हंस और बगुला बाहर का तो साहब ने यहाँ पर रूपक में दिया है, वो हंस बगुला हमारे अंदर है और हमें बगुला का त्याग करके हंस बनना है। बाहर से तो भेष से तो बगुला और हंस पता नहीं चलता है, सभी हंस हंस हैं, लेकिन जब समय पड़ता है, विपत्ति आती है, तब पता चलता है कि हमने आज तक क्या किया, क्या पकड़ा, क्या छोड़ा। कहीं चीज़ें आती है सामने, तब हमारी परख होती है कि हाँ, हमने आज तक क्या पाया है और क्या खोया है। ऊपर से तो सब लोग भेष से आ, संत भी बन जाते हैं, भक्त भी बन जाते हैं, धार्मिक भी बन जाते हैं, लेकिन ऊपर ऊपर का धार्मिकता काम नहीं देती है। अंदर से जब हम असली धार्मिक हो जाएंगे, जैसे हंस क्षीर को ग्रहण करते हैं और पानी का त्याग करते हैं, वैसे ही हम अपने जीवन में दोषों का त्याग करते हैं और सद्गुणों को ग्रहण करते हैं। जब हम सद्गुणों से लबालब भरते हैं तब हमारी सच्ची वही पहचान है और तब हम हंसवत है। और असली हंसवत तो हमारी आत्मा है। आत्मा को जो समझ लेता है वही असली हंस है। तो कबीर साहब की साखी पर मैंने कुछ देर निवेदन करने का प्रयास किया। इतना कहकर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। प्रेम से बोलिए सदगुरु देव की जय।
जय। बहुत सुंदर विचार।